बुधवार 9 दिसंबर को ब्रिटेन की संसद में सांसद Tanmanjeet Singh Dhesi ने भारत में चल रहे किसान प्रदर्शनों को लेकर सवाल पूछा, लेकिन ब्रिटेन के पीएम Boris Johnson सवाल समझ नहीं पाए और किसी दूसरी ही दिशा में चल गए। तब से खबरें चल रही हैं उनके बारे में। दरअसल ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स में हर हफ्ते प्रधानमंत्री से सवाल के सेशन रखे जाते हैं। इसी सेशन के दौरान Tanmanjeet Singh Dhesi ने पीएम से कहा, कई सांसद, खास तौर पर वो जो पंजाब और भारत के दूसरे हिस्सों से आते हैं, और मैं शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे किसानों के ऊपर इस्तेमाल होते वाटर कैनन, आंसू गैस और बल प्रयोग के फुटेज को देखकर बेहद परेशान है। हालांकि ये देखकर दिल को सुकून मिला कि वही किसान उन फोर्सेस को खाना खिला रहे थे जिन फोर्सेस को आदेश दिया था कि किसानों को पीटें और दमित करें। कितना अच्छा जज्बा है और एक खास तरह के लोग ही ये कर पाते हैं। तो क्या प्राइम मिनिस्टर, भारतीय प्राइम मिनिस्टर को हमारी घबराहट और वर्तमान गतिरोध को सुलझाने के लिए जल्द से जल्द कोई उपाय ढूंढने की हमारी उम्मीद के बारे में बता पाएंगे? और क्या वो इस बात से सहमत हैं कि हर किसी को शांतिपूर्ण तरीके से प्रोटेस्ट करने का अधिकार है? इस पर पीएम Boris Johnson ने कहा, जाहिर सी बात है कि भारत पाकिस्तान के बीच जो भी हो रहा है उसको लेकर हम गंभीर हैं, लेकिन ये मामले मुख्य रूप से दो सरकारों के बीच निपटाने के लिए हैं और मुझे मालूम है कि आप भी इस पॉइंट को समझते होंगे। इसके बाद Tanmanjeet Singh Dhesi ने उनके इंटरैक्शन के वीडियो को ट्विटर पर डाला और लिखा, अगर हमारे पीएम को असल में पता होता कि वो क्या बोल रहे हैं तो थोड़ी मदद मिल जाती। सोशल मीडिया पर तनमनजीत सिंह के रिएक्शन के वीडियो काफ़ी चल रहे हैं। आपके लिए खबर लिखी थी हमारी साथी प्रेरणा ने। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहिए The Lallantop.